Principles of Systematics module four. इस मॉड्यूल्स के अंदर हम कंट्रीब्यूशंस देखेंगे कि जो टेक्सोनॉमिस्ट हैं या Systematics किस तरीके से हेल्प करती है अप्लाइड बायोलॉजी के अंदर। इस मॉड्यूल के अंदर हम Systematics की इम्पोर्टेंस एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री के अंदर देखेंगे, बायोलॉजिकल कंट्रोल के अंदर और पब्लिक हेल्थ के अंदर। सबसे पहले हम एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री की बात करते हैं कि एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री के अंदर टेक्सोनॉमिस्ट कैसे हेल्प करते हैं। हमारी जो बेसिकली एग्रीकल्चर क्रॉप्स हैं उसके अंदर बहुत सारे पेस्ट मौजूद होते हैं, उसमें बहुत सारे इंसेक्ट ऐसे होते हैं जो प्रीडेटर्स होते हैं। अब एक टेक्सोनॉमिस्ट आइडेंटिफाई कर सकता है कि कौन से ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो हमारी क्रॉप को डैमेज करते हैं या हमारे फॉरेस्ट के अंदर जो डिस्ट्रक्शन काज करते हैं, क्योंकि बहुत सारे इंसेक्ट्स देखने में वो इंसेक्ट्स होते हैं लेकिन उनका रोल क्रॉप को या हमारे फॉरेस्ट को डैमेज करना नहीं है, बल्कि वो फार्मर्स फ्रेंड होते हैं, वो हेल्प करते हैं क्योंकि वो नेचुरल प्रीडेटर्स होते हैं। लेकिन एक आम पर्सन इनको आसानी से पहचान नहीं सकता। बेसिकली जो टेक्सोनॉमिस्ट हैं ये आइडेंटिफाई करके तो ग्रुपिंग करते हैं कि कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं जो पेस्ट हैं और कौन से ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो प्रीडेटर्स हैं, क्योंकि जब तक हमारे पास पेस्ट और प्रीडेटर का डाटा अवेलेबल नहीं होगा हम इंसेक्ट को कंट्रोल नहीं कर सकते प्रॉपरली, क्योंकि इंसेक्ट्स को कंट्रोल करने के लिए हमें बहुत सारी ऑप्शंस का इस्तेमाल करना पड़ता है, हमें बायोलॉजिकल कंट्रोल करना पड़ता है, हमें पेस्टिसाइड्स का यूज़ करना पड़ता है। हम पेस्टिसाइड उस वक्त टारगेटेड यूज़ कर सकते हैं जब हमें ये पता हो कि कौन से ऑर्गेनिज्म पेस्ट के तौर पर काम कर रहे हैं और कौन से ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो प्रीडेटर के तौर पर काम कर रहे हैं। क्योंकि अगर हम एक जनरल पेस्टिसाइड यूज़ करेंगे तो वो ना सिर्फ पेस्ट को मारेगा बल्कि उसके साथ साथ हमारी क्रॉप के अंदर ऐसे ऑर्गेनिज्म जो कि बेनिफिशियल हैं, जो कि फार्मर फ्रेंड हैं, जिनका हमारी क्रॉप को फ़ायदा है, नुकसान नहीं है, उनको भी वो डैमेज करेंगे। तो लिहाजा जो टेक्सोनॉमिस्ट हैं ये अपना रोल प्ले करते हैं इस आइडेंटिफिकेशन के अंदर और ये डाटा प्रोवाइड करते हैं।
पेस्ट का और प्रीडेटर्स का, ताकि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट या फार्मर्स जो है वो टारगेटेड कंट्रोल कर सकें। इसी तरीके से बायोलॉजिकल कंट्रोल, बायोलॉजिकल कंट्रोल के अंदर टैक्सोनॉमिस्ट कैसे हेल्प करते हैं? बायोलॉजिकल कंट्रोल क्या है? बेसिकली इसके अंदर हम नेचुरल ऑर्गेनिजम्स का इस्तेमाल करते हैं पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए। अब ये नेचुरल ऑर्गेनिज्म ये इंसेक्ट्स भी हो सकते हैं, ये बैक्टीरिया भी हो सकते हैं, ये वायरसेस भी हो सकते हैं। अब बायोलॉजिकल कंट्रोल के अंदर ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जो पेस्ट है उसका ओरिजिन क्या है। बहुत सारे पेस्ट ऐसे होते हैं जो लोकल होते हैं, नेटिव होते हैं। बहुत सारे पेस्ट ऐसे होते हैं जो नेटिव नहीं होते बल्कि ये एग्जॉटिक होते हैं, ये किसी दूसरे कंट्री से हमारे इलाके के अंदर आए होते हैं। ऐसे पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए अगर हम उसका बायोलॉजिकल कंट्रोल करना चाहते हैं तो उसके लिए आम तौर पर यह प्रेफर किया जाता है कि प्रीडेटर भी उसी इलाके से हो जहां से पेस्ट का ओरिजिन है। फॉर एग्जांपल, अगर हम एक पॉपुलर एग्जांपल देखें तो एशियन सिट्रस सिलेट, ये एक इंसेक्ट है जो कि सिट्रस क्रॉप के ऊपर अटैक करता है, सिट्रस प्लांट्स के ऊपर अटैक करता है और कैलिफोर्निया के अंदर इसने सिट्रस इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। बेसिकली ये जो सिट्रस सिलेड है इसका ओरिजिन एशिया से है, ये एशिया से यूएसए के अंदर गया। इसको कंट्रोल करने के लिए जो नेचुरल एनिमी इंट्रोड्यूस करवाया गया जो कि टेमेरेक्सिया रेडिएटा, जो कि एक पैरासिटिक वास्प है, इसको एशियन कंट्री से, पाकिस्तान से इसको यूएसए के अंदर ट्रांसफ़र किया गया और इसने सक्सेसफुली इस पेस्ट को कंट्रोल किया, क्योंकि बेसिकली जिस जगह से पेस्ट का ओरिजिन था वहीं से उसका नेचुरल नेचुरल एनिमीज इंट्रोड्यूस करवाया गया। तो ये बहुत ज़रूरी होता है कि ये आइडेंटिफाई किया जाए कि पेस्ट कौन सा है और उसका ओरिजिन क्या है। इस किस्म की स्टडी एक टैक्सोनॉमिस्ट प्रोवाइड करते हैं। तो जो टैक्सोनॉमिस्ट है या जो Systematics के जो रिसर्चर्स होते हैं, ये बायोलॉजिकल कंट्रोल या ये जानने के लिए कि पेस्ट का ओरिजिन क्या है उसमें अपना रोल प्ले करते हैं और उस पेस्ट की वजह से जो डैमेज होता है उसको कंट्रोल करने में हेल्प करते हैं। इसी तरीके से टैक्सोनॉमिस्ट पब्लिक हेल्थ के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इसकी एक इंपॉर्टेंट एग्जांपल एनोफिलीज मैक्यूलिपेनिस कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स है। एनोफिलीज मॉस्किटो मलेरिया काज करते हैं। बेसिकली ये एनोफिलीज मैक्यूलिपेनिस ये एक कॉम्प्लेक्स है जिसके अंदर छह एनोफिलीज की स्पीशीज शामिल हैं।
क्योंकि मॉर्फोलॉजिकली ये सेम है लेकिन ये रिप्रोडक्टिवली एक दूसरे से आइसोलेटेड हैं। तो शुरू में यही समझा जाता था कि ये एक ही स्पीशीज़ है। बहुत सारी एफर्ट्स की गई इसको कंट्रोल करने के लिए, लेकिन इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं किया जा सका। बाद में जब टेक्सोनॉमिस्ट ने डिटेल स्टडी की तो ये पता चला कि ये बेसिकली ये तो एक स्पीशीज़ नहीं है, ये छह स्पीशीज़ का एक कॉम्प्लेक्स है। ये मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर हैं लेकिन रिप्रोडक्टिवली ये आइसोलेटेड हैं। बाद में ये पता चला कि इनमें से तमाम जो स्पीशीज़ हैं वो डिजीज़ के स्प्रेड के अंदर इन्वॉल्व नहीं है, इनमें से कुछ स्पीशीज़ इन्वॉल्व हैं। जब उनकी डिटेल स्टडी की गई तो पता चला कि इनका हैबिटेट डिफरेंट है। तो इसके हैबिटेट की स्टडी करके कि किस जगह पे वो पाए जाते हैं, जब टारगेटेड एक्टिविटीज़ की गई तो फिर इस डिजीज़ के स्प्रेड को रोका गया। तो इस तरीके से पब्लिक हेल्थ के अंदर भी जो टेक्सोनॉमिस्ट हैं उन्होंने अपना रोल प्ले किया।